देखिए, हम लोग अंकिता के परिजन से मिलने गए थे। एक पंद्रह सोलह साल की लड़की को जो है पेट्रोल जद डाल के शाहरुख ने जला दिया। जो सोरेन परिवार Dumka का बादशाह है रहा, जिसने सोरेन परिवार को सोरेन परिवार बनाया, उसके लिए संवेदना के लिए एक शब्द मुख्यमंत्री के पास नहीं था। मुख्यमंत्री ने आप ही पत्रकारों को कहा कि छोटी मोटी घटना राज्य में होती रहती हैं। और जो माहौल बना पूरे Dumka में, पूरे संथाल परगना में, उसमें ये केस वेस तो बहुत छोटी चीज़ है। मेरे ऊपर सैंतीस केस है, छत्तीस केस पहले था, ये सैंतीसवां केस है। और उसमें अठारह उन्नीस साल के बच्चों के ऊपर भी केस हो गया। मैं देख रहा हूँ कोई बुझे हुए, जले हुए, मरे हुए, बिलबिलाते हुए, टिमटिमाते हुए बुद्धिजीवी और कुछ सोशल मीडिया के जो जानकार लोग हैं वो मुझे ज्ञान दे रहे हैं। लेकिन जो महत्वपूर्ण है, जो कल Dumka में घटना हुई, उसके पीछे जो रीजन था केस करने के पीछे, कि सांसद के ऊपर यदि केस हो जाए, उसके अठारह उन्नीस साल के बच्चे के ऊपर केस हो जाए, मनोज तिवारी जी के ऊपर केस हो जाए, तो सभी तो बड़ा news हो जाएगा, क्योंकि भाजपा के हम सांसद हैं। मोदी जी से ऐसे भी कई एक सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट जो है वो हेट ही करते हैं, तो स्वाभाविक है कि हमसे भी हेट करते हैं। और गर्व है कि मोदी जी हमारे नेता हैं और आप हमसे जितना गाली देना है गाली देते रहो। ये घटना परसों रात हो गई। मुख्यमंत्री को यह पता था कि अब तो ये आदिवासी लड़की है, चौदह साल की लड़की है, और जो सूचना मिल रही है कि बांग्लादेशी, जिसके बारे में कि निशिकांत दुबे लगातार बोलता रहा है कि बांग्लादेशी घुसपैठिया, बांग्लादेशी घुसपैठिया, और ग्रूमिंग गैंग एक्टिव है जो कि जबरदस्ती शादी कराता है, बच्चों आदिवासी लड़कियों के साथ शादी करता है, गरीब लड़कियों के साथ शादी करता है और मुसलमान बच्चे पैदा करता है। ये ग्रूमिंग गैंग है बांग्लादेशी का। तो ये वही बांग्लादेशी घुसपैठिया है अरमान अंसारी। तो अब तो ये मामला जो है बांग्लादेशी घुसपैठिए का साबित हो जाएगा। आदिवासी लड़कियों के साथ या आम लड़कियों के साथ जो है जबरदस्ती कर रहा है, निकाह नहीं करने के बाद, धर्म परिवर्तन नहीं करने के बाद जो इसको मार दे रहा है। अब ये भी पता चल गया था कि ये बलात्कार हुआ है और चार महीने की ये गर्भवती थी। तो इन सारे सिचुएशन में उसको बचने के लिए एक ही रास्ता था कि केस कर दो, जिससे कि मीडिया का जो अटेंशन है वो निशिकांत दुबे के ऊपर चला जाए। और कुछ अपने कई एक लोग हैं, जैसे मंडल जी जैसे पत्रकार हैं, मैं आपको बताऊं कि उसको दस लाख रुपया पर मंथ झारखंड मुक्ति मोर्चा दे रही है, ऑफिशियली दे रही है। इसी तरह के गैंग को जो है टुकड़े टुकड़े गैंग को एक्टिव करके करना। लेकिन ये आवाज़ है भारतीय जनता पार्टी की। आज बाबूलाल मरांडी जी Dumka पहुंचे हैं, वो पीड़िता के परिवार से मिलेंगे, उसको न्याय कैसे मिलेगा, उसको फांसी कैसे मिलेगा, इसके बारे में व्यवस्था करेंगे। और भारतीय जनता पार्टी तीस लाख रुपये भी देगी। और ये जो इस्लामिक स्टेट बनाने का एक मिशन है, झारखंड मुस्लिम मोर्चा का, इसको हम कभी कामयाब नहीं होने देंगे। कांग्रेस ने जिस तरह से देश तोड़ा था, भारत और पाकिस्तान, उसी तरह से वो बांग्लादेश में संथाल परगना को मिला देना चाहती है। आलमगीर आलम जो उसके मंत्री हैं वो इस मिशन में लगे हुए हैं। पाकुड़ के, पाकुड़ का पूरा डेमोग्राफी बदल गया है। अब साहबगंज पे उनका असर है, नज़र है। उसके बाद Dumka जाने वाले हैं, जामताड़ा तो ऑलरेडी पहले से चला गया है, और गोड्डा और देवघर, चूंकि मैं सांसद हूं तो दस साल से किसी तरह से लड़ाई करके बचाया हुआ हूं, लेकिन मेरे भी कई एक प्रखंड हो गए हैं। तो ये इस्लामिक स्टेट बनाने का जो उनका मिशन है, हम कभी कामयाब नहीं होने देंगे, चाहे इसके लिए बलिदान देना पड़े। हम उस भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं और उस मोदी जी के कार्यकर्ता हैं जिन्होंने एक आदमी ने जहां हुए बलिदान मुखर्जी, वो कश्मीर हमारा है, हमारे पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष वहां बलिदान हो गए थे, और माननीय मोदी जी के नेतृत्व में हमने तीन सौ सत्तर और पैंतीस से ख़त्म करके दिखाया कि ये ख़त्म कर सकते हैं, ये भारतीय जनता पार्टी ख़त्म कर सकती है। और ये इस्लामिक स्टेट बनने की तरफ जो कांग्रेस और झारखंड मुस्लिम मोर्चा का जो टारगेट है, उसके लिए भी कितनी कुर्बानी देनी पड़ी, कितनी बलिदान देने पड़े, कितने केस देने पड़े, चाहे अपने बच्चों के ऊपर केस हो, चाहे मेरी वाइफ के ऊपर केस हो, चाहे मेरे माँ पिताजी के ऊपर केस हो, मुझे केस से कोई फर्क नहीं पड़ता है, यह आंदोलन जारी रहेगा।
सर, लेकिन जो जीरो FIR आपने
इसीलिए कि उसने सेंसिटिव इंफॉर्मेशन आप लोगों को दिया। वो सिक्योरिटी एरिया ऐसा है जिसमें कि किसी के परमिशन के बिना, without bureau of civil aviation security के परमिशन के अलावा, हम तो एटीसी गए, उसको एयरपोर्ट डायरेक्टर जो है परमिशन दे सकता है, लेकिन जो जिस एरिया में वो गया, जहां से उसने वीडियो रिलीज किया, वो ऐसा एरिया है कि जिसको bureau of civil aviation security ही कर सकता है। वो डीआरडीओ का एयरपोर्ट है, वो इस देश के ऐसे एस्टेब्लिशमेंट का एयरपोर्ट है जिसका परमिशन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के पास भी नहीं है, वो पीएमओ के पास है। उस तरह के सेंसिटिव एरिया में घुसना, उस इंफॉर्मेशन को पत्रकारों को तक लीक करना और अपनी सीमा से ज्यादा, यदि एयरपोर्ट के एरिया में यदि किसी की डेथ हो जाती है, किसी का मर्डर हो जाता है, तो उसका भी केस बिना एयरपोर्ट अथॉरिटी के परमिशन के नहीं होता है। अपनी सीमा को लांघना और हमारे और हमारे परिवार को मारने का एक कंस्पिरेसी करना, कोई पागल आदमी होगा ना जो अठारह उन्नीस साल के बच्चे के ऊपर FIR करेगा, क्या वो गाली देता हुआ नजर आ रहा है, किसी से बकझक करता हुआ नजर आ रहा है? यहां रहते भी नहीं बच्चे, वो बच्चे बाहर रहते, उनके ऊपर केस कर देना ये ये कहीं से उचित है? तो इस तरह के एक्टिविटी के लिए चूंकि उसने अपने सारे ब्रीच को जो है उल्लंघन किया है, इस कारण से, क्योंकि मेरे कहने से कोई FIR जो है कुछ नहीं हो जाता है, FIR करने के लिए उसका पूरा नॉर्म्स है, प्रोसीजर है। दिल्ली पुलिस ने मेरे कंप्लेन को सही पाया होगा और इसीलिए उसके ऊपर FIR हुआ।
सर, जो आप बात कर रहे हैं तो उसके बाद से इस तरह की जो विपक्ष की प्रतिक्रिया है वो अलग ही है, उसमें एटीसी वाली प्रतिक्रिया ज़्यादा आ रही है तो और ये प्रतिक्रिया कब आ रही है? महुआ मोइत्रा का कहना है कि एटीसी तक अब BJP का गुंडा राज पहुंच गया है।
कि मैं किसी के बारे में, ये सभी बहुत जानकार लोग हैं, इनको घर परिवार है कि नहीं है मुझे नहीं पता।
है ना? एटीसी में क्यों गया, पार्लियामेंट ने मुझे क्या अधिकार दिया हुआ है, मैं कैसे चेयरमैन एडवाइजरी कमेटी हूँ, मेरा क्या कंटेम्प्ट चल रहा है, देवघर मेरा लोकसभा का क्षेत्र है। तो ये, ये लोग ऐसे हैं जिनके लोकसभा क्षेत्र में अभी तो कोई एक काम नहीं कर पाए हैं, इसलिए इस तरह की बातें करते हैं। लेकिन मैंने आपको कहा कि ये सारी घटनाएं जो FIR है, FIR इसीलिए हुआ कि ये जो आदिवासी लड़की जो एक दिन पहले मर गई थी, यदि ये मीडिया के टेंशन में आता तो इन सरकार की किरकिरी हो जाती, क्योंकि 35 लाख रुपया खर्चा कर रहे हैं पर डे रायपुर में, चार्टर प्लेन के लिए सरकार पैसा दे रही है, तो ये सारी बातें जो मीडिया में आ रही थी तो उसको किसी तरह से डाइवर्ट करना था। तो आप सत्य को जो है वो परेशान कर सकते हैं, सत्य पराजित नहीं होता है। सूर्य के आगे जो है वो बादल आ जाता है कुछ देर के लिए, तो कुछ देर के लिए अंधेरा दिखाई देता है, लेकिन सूर्य ऐसा है जो छट जाता है। सत्य सत्य रहता है। आदिवासी लड़की का रेप हुआ, धर्मांतरण हो रहा है, वहाँ ग्रूमिंग गैंग एक्टिव है, वो भोले भाले लड़कियों को शादी कर रहा है, धर्म परिवर्तित कर रहा है, पूरी डेमोग्राफी बदलने की कोशिश कर रहा है, पीएफआई और आईएसआई के एजेंडे को लागू कर रहा है। इस चीज़ को 12 घंटे से ज़्यादा हेमंत सोरेन नहीं रोक पाए, उनका जो पेड मीडिया था वो नहीं रोक पाया। जो हमारे विरोधी लोग हैं, जिनको कि 18-19 साल के बच्चों के ऊपर भी FIR करने में मजा आता है, इस तरह के जो तालिबानी संस्कृति के लोग हैं वो भी नहीं रोक पाया। और फाइनली यही सत्य हुआ कि बांग्लादेशी घुसपैठिए ने आके, ग्रूमिंग गैंग के सदस्य ने आके आदिवासी लड़की का रेप किया और उसकी हत्या कर दी।